नमस्कार, मैं हूं NishaMadhulika। आज हम बनाएंगे चावल के आटे की पिन्नी। इन्हें चावल के आटे के लड्डू भी कहते हैं। इन्हें मैं एकदम अलग तरीके से बना रही हूँ और दो तरह की पिन्नी बनाऊंगी, गुड़ की भी और चीनी की भी। दोनों तरह की पिन्नी एक से एक बढ़कर टेस्टी बनेंगी। इन्हें आप एक बार बनाकर खा लेंगे तो बार-बार बनाकर खाना पसंद करेंगे। तो शुरू करते हैं बनाना। तो ये एक कप पूरा ऊपर तक भर के हमने चावल का आटा ले लिया है और इधर हम कढ़ाई में आधा Litre दूध डाल रहे हैं। Full Cream दूध है। फ्लेम ऑन कर देते हैं, मीडियम रख लेंगे और पहले इसमें उबाल आने देते हैं और इधर ये चावल का आटा भून लेते हैं। इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे जब तक कि इसमें से अच्छी खुशबू नहीं आने लगती। दूध में उबाल आ गया है, इसे हम थोड़ी-थोड़ी देर में चलाते रहेंगे और इस पैतला को कढ़ाई के तले में ले जाते हुए चलाना है ताकि दूध कढ़ाई के तले में लगे ना। फ्लेम को लो मीडियम कर देंगे और दूध को गाढ़ा होने देंगे। तो इधर हम दूध का ध्यान रखेंगे और इधर आटा भून रहे हैं। आटे को भी लगातार चलाते हुए भूनना है और जो किनारों पर मलाई लगी है उसे भी हटाते रहेंगे। आटे से खुशबू निकलने लगी है, ये भुन चुका है। फ्लेम को धीमा कर देते हैं और अब इसमें डालेंगे आधा कप नारियल का बुरादा, डेसिकेटेड नारियल, और इसकी जगह आप सूखा नारियल ग्रेट करके भी ले सकते हैं। इसके साथ भी आटे को दो मिनट भून लेते हैं, नारियल भी भुन जाएगा और साथ में आटा भी थोड़ा सा और भुन जाएगा। दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है, इसे चलाने का बहुत ध्यान रखना है। बिल्कुल इस तरीके से नीचे से खुरचते हुए चलाना है, दूध नीचे कढ़ाई के तले में लगना नहीं चाहिए। नारियल की भी अच्छी खुशबू निकलने लगी है। ये तो भुन के तैयार हो गया। फ्लेम बंद कर दिया हमने, लेकिन थोड़ी देर इसे चलाते रहेंगे क्योंकि कढ़ाई गर्म होती है नीचे से। अगर इसे चलाना छोड़ दें तो आटा नीचे से डार्क हो जाएगा। और अब इसमें डालेंगे घी। तो ये हमने लगभग चार टेबलस्पून घी ले लिया है। तो गरम आटे में डाल देते हैं, घी मेल्ट हो जाएगा। घी को मिक्स कर लेते हैं आटे में। ये मिक्स हो गया। अब दूध को देखते हैं और ये देखिए पाँच मिनट बाद ही ये दूध अच्छा गाढ़ा हो गया। फ्लेम बंद कर देते हैं। देखिए दूध को आप देखें तो कितना गाढ़ा हो गया है ये। और हमें और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना, इसका मावा नहीं बनाना है, इसको हमें रबड़ी की तरह से ही गाढ़ा रखना है। लगभग वन थर्ड दूध रह गया है ये।
और अब इस गाढ़े दूध को इस भुने हुए चावल के आटे में मिला दें। जब हम chawal ki pinni बनाते हैं उसमें मावा मिलाते हैं और उसमें दूध भी मिलाते हैं, तो ना तो यहाँ हमें मावा मिलाना पड़ा और ना दूध मिलाना पड़ा। हमने दूध को गाढ़ा कर लिया और वो डाल दिया, तो हमारी पिन्नी में अच्छा फ्रेश मावा का टेस्ट आएगा, बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होंगी। ये मिल गया। अब डालेंगे इसमें आधी छोटी चम्मच दरदरी कुटी इलायची। ये सात आठ इलायची को छीलकर दरदरा कूट लिया है। इलायची पाउडर की अपेक्षा आप दरदरी कुटी इलायची डालें तो पिन्नियों में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये दो टेबलस्पून बारीक कतरे हुए बादाम और दो टेबलस्पून बारीक कटे हुए पिस्ते, दो टेबलस्पून किशमिश, जिन्हें हमने एक किशमिश को दो भागों में करते हुए काट लिया है। मैंने इसमें बादाम, पिस्ते और किशमिश डाली है। ड्राई फ्रूट आप कोई भी डाल सकते हैं, इसमें आप चिरौंजी भी डाल सकते हैं, काजू भी डाल सकते हैं, या ड्राई फ्रूट को अपनी पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। जो ड्राई फ्रूट आपको कम पसंद हो कम डाल दीजिए, या नहीं पसंद हो बिल्कुल मत डालिए, और जो ज़्यादा पसंद हो उसे थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिए। इन्हें भी मिला देंगे। अभी तक हमने इसमें मीठा नहीं मिलाया है। आप इसे चीनी का बनाना चाहते हैं तो इसमें पाउडर चीनी डाल दीजिए या फिर बूरा डाल दीजिए, और गुड़ से बनाना चाहते हैं तो गुड़ डाल दीजिए। लेकिन मैं आज दोनों तरीके से बना रही हूँ, तो हम इसे दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। बचे हुए आधे भाग को ढककर रख देते हैं और आधे भाग से लड्डू बनाते हैं। तो पहले हम बना रहे हैं चीनी वाली पिन्नी। ये लिया आधा कप बूरा और इसमें डालकर अच्छे तरीके से मिला देते हैं। बूरा आप अपनी पसंद से थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें आधा कप बूरा बहुत ही परफेक्ट लगता है। पिन्नियाँ जब तक मीठी ना हो तब तक खाने में मज़ा ही नहीं आएगा। देखिए बूरा अच्छे तरीके से मिल गया। अब लड्डू बांधते हैं। तो थोड़ा थोड़ा इस तरीके से थोड़ा सा मिक्सचर उठा लेंगे और बांध लेंगे। इन्हें आप अपनी पसंद के अनुसार थोड़े छोटे या बड़े बना सकते हैं। ये टेस्ट में इतनी ज़्यादा अच्छी होती है, इन्हें आप एक बार बनाकर खा लेंगे तो हमेशा बनाएंगे। ये बनकर तैयार हो गई। सारे मिक्सर से इसी तरह की पिन्नी बनाकर तैयार कर लेते हैं। ये चीनी वाली पिन्नी बनकर तैयार हो गई और ये जो आधा मिक्सचर बचाया था उसे गुड़ डालकर बनाएंगे। गुड़ को मेल्ट कर लेते हैं। तो आधा कप से थोड़ा सा कम गुड़ ले लिया है और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है और दो टेबलस्पून पानी डाल देंगे ताकि ये जल्दी से घुल जाए। फ्लेम ऑन कर देते हैं। फ्लेम को लो मीडियम रखेंगे।
गुड़ घुल गया और इसमें अच्छे से झाग आने लगे हैं। और मैं इसे एकदम धीमी गैस पर कुक कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही कम क्वांटिटी में गुड़ है, ये जल्दी से ज़्यादा कुक हो जाएगा तो इसमें हल्की सी कड़वाहट आ जाएगी। हमें तो एक तार की चाशनी चाहिए, तो चाशनी से घबराइए नहीं, कुछ ऐसा नहीं है इसमें। बस ये एक मिनट पक गया और स्पैतुला से इस तरीके से गिरा कर देख लीजिए। ये देखिए, जो लास्ट ड्रॉप जाएगी वो आपको लगेगा थोड़ा सा तार बनती हुई जा रही है, कितने धीरे से गिर रही है। तो चाशनी तो हमारी ये कुक हो गई, फ्लेम में बंद कर रही हूँ। और आप चाहें तो ये अब ठंडा हो चुका है तो थोड़ा सा हाथ पर लीजिए और इस तरीके से तार है ना, देखिए इसमें तार निकलने लगा है। तो गुड़ में अगर कुछ इम्प्योरिटी हो तो इस चाशनी को इस तरीके से चलनी में छानते हुए डालिए, क्योंकि कभी-कभी गुड़ में होता है ना कुछ तिनके वगैरह आ जाते हैं, तो चाशनी को छान लें तो अच्छी बात है। अगर एकदम ऐसा लग रहा है आपको क्लियर गुड़ है तो छानने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अब इसे मिक्स कर लेते हैं। गरम है तो स्पैतुला से ही मिक्स करेंगे। और मिलने के बाद अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है तो मैं इसे अब हाथ से मिक्स कर लेती हूँ। और ये देखिए बहुत ही अच्छा मिक्स बनके तैयार हो गया, एकदम गोल्डन कलर है इसका। और अब इसके भी लड्डू बांध लेते हैं। तो थोड़ा सा मिक्सचर उठाएंगे और इस तरीके से गोल कर लेंगे। लड्डू आप एक हाथ से भी बना सकते हैं और दोनों हाथों से भी बना सकते हैं। ये बन गया। और इसी तरीके से सारे मिक्सचर से लड्डू बांध लेते हैं। तो ये गुड़ की पिन्नियाँ भी तैयार हो गई। चावल के आटे से बनी दोनों तरह की पिन्नी तैयार हैं, एकदम सॉफ्ट बनी है, मुंह में रखते ही घुल जाएंगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी हैं। और आपने देखा दोनों तरह की पिन्नी बड़ी आसानी से बन जाती हैं, इन्हें बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। जब आप चावल का आटा भून रहे हैं तो मीडियम फ्लेम पर भूनें, इसको बहुत ज़्यादा नहीं भूनना। जैसे ही आटे में से खुशबू आने लगे भूनना बंद कर दीजिए। और उधर जो दूध आप गाढ़ा कर रहे हैं उसको भी बराबर चलाते रहें, दूध कढ़ाई में लगना नहीं चाहिए। जब चावल का आटा भून गया, नारियल मिलाइए, थोड़ा सा और भून लीजिए और गाढ़े दूध को इसमें मिला लीजिए। बाकी सारी चीज़ें भी मिला दीजिए। आप दोनों ही तरह की पिन्नी बड़ी आसानी से बना पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ये पिन्नी बाहर ही रखकर पूरे पंद्रह दिन तक खाई जा सकती हैं, इन्हें आप फ्रिज में रखकर पूरे महीने तक खा सकते हैं। तो इन्हें ज़रूर बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मुझे बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।